फ्रेंड्स एंड welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूँ एक नए वीडियो सीरीज के साथ। इस वीडियो का टॉपिक है दोस्तों वो हमारे सॉफ्ट स्किल से रिलेटेड है, उसका नाम है Effective Writing Skill. तो इस जो वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Effective Writing Skill का जो कोर्स है, एक सीरीज ऑफ videos हैं जो एक दूसरे से लिंक है और बेसिक कंसेप्ट से लेकर एडवांस कंसेप्ट को मैंने डिटेल किया है, उसके बारे में हम बताएंगे कि इस कोर्स में क्या कंटेंट्स है और कैसे कैसे हम टॉपिक को कवर करेंगे, उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। इस वीडियो के टॉपिक को डिस्कस करने से पहले मैं कुछ प्रीवियस की चीज़ें हैं जो मैं ऑलरेडी अपने सॉफ्ट स्किल वाले वीडियो में एक्सप्लेन करता हूँ, उसको पर एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जैसे कि आपको बोला जाए कि what is skill, skill क्या है, तो स्किल is है the ability to do something well. अगर किसी काम को अच्छे से करने के तरीका को क्या बोलते हैं हम, स्किल बोलते हैं। उसी तरह से we are not born with skill, we learn them as we go along through the life and work experience. हम कोई भी व्यक्ति जो है वो बाई बर्थ या बॉर्न से ही वो टैलेंटेड और स्किल्ड नहीं होता है, हमें स्किल को सीखना पड़ता है अपने टाइम के टाइम के साथ, मेहनत करके एक्सपीरियंस के साथ हम स्किल को डेवलप करते हैं। दोस्तों ये रहा स्किल। उसके बाद हम करेंगे टाइप ऑफ स्किल। तो टाइप ऑफ स्किल कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, सॉफ्ट स्किल और Hard Skills. इसको हमने ऑलरेडी डिटेल में कवर किया है प्रीवियस के videos में, अगर आप उनको नहीं देखें तो कृपया उनको देख लीजिए और देख के आप कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें जो हमारा जो सॉफ्ट स्किल है कई तरह का होता है, उसमें से जो Effective Writing Skill है वन ऑफ द इम्पोर्टेंट हमारा जो सॉफ्ट स्किल है उसी से रिलेटेड है ये videos. और इसमें हम बताने जा रहे हैं कि जो हमारा कोर्स होगा, जो videos होंगे एक सीरीज में जो Writing Skill से रिलेटेड हैं, उसमें हम किस पार्ट की वीडियो में कौन सा टॉपिक कवर करेंगे उसी को मैं बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों ये जो हमारा सॉफ्ट स्किल यानी कि Writing skill जो का जो है Effective Writing Skill का जो टॉपिक है, इसको मैंने सात वीडियो के माध्यम से एक्सप्लेन किया है। इसमें पहला वीडियो है यानी कि Part-1 है, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है कि what is writing skill, writing skill क्या है उसके बारे में मैंने बताया है। Part-2 जो वीडियो उसमें बताया कि difference between writing and speech, हम जो बोलते हैं और लिखते हैं उसमें क्या डिफरेंस है, क्या क्या समानताएं हैं, उसके बारे में मैंने एक्सप्लेन किया है। Part third is significance of writing skill, writing skill का क्या महत्व है, क्या एडवांटेज है, क्यों जरूरी है हमारे लिए Writing skill, उसके बारे में मैंने पार्ट थर्ड में एक्सप्लेन किया है। पार्ट थर्ड फोर्थ जो वीडियो है वो है टाइप्स ऑफ Writing Skill से रिलेटेड, यानी कि जो Writing Skills होते हैं वो कितने तरह के होते हैं, राइटिंग कितने प्रकार के होते हैं, जो हमारे जो लाइफ में हम जो यूज करते हैं, चाहे हमारे एकेडमिक से रिलेटेड हो, हमारे job से रिलेटेड हो, हमारे जो लाइफ से जुड़ा हुआ है, हर पहलू से जुड़ा हुआ है, उसमें कितने तरह के Writing Skills होते हैं या टाइप ऑफ राइटिंग्स होते हैं, उसके बारे में मैंने एक्सप्लेन किया है। वो है पार्ट नंबर फोर वीडियो। उसके बाद अगर हम पार्ट नंबर फाइव वीडियो की बात करें तो उसमें मैंने बताया कि stage and component of effective writings, जो स्टेप्स बोलिए, स्टेज बोलिए, उसके कंपोनेंट्स बोलिए जो Effective Writing में होते हैं, उसके बारे में मैंने प्रकाश डाला और बताया कितने तरह के स्टेज होते हैं, उसके बाद कंपोनेंट क्या क्या मेजर कंपोनेंट्स हैं हमारे Effective Writing के। उसके बाद जो सिक्स जो नंबर जो वीडियो उसमें tips for improving writing skill, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप क्या हम गलतियां करते हैं, यानी कि हम कैसे अपने Writing skill को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसके बारे में मैंने एक्सप्लेन किया है। तो वो हमारा पार्ट सिक्स नंबर का वीडियो है। उसके बाद अगर हम लास्ट वीडियो की बात करें यानी कि पार्ट सेवन videos, वो है tips for improving English writing skill. हमने एक स्पेसिफिक लैंग्वेज को फोकस किया है जिसका नाम है इंग्लिश। आप सभी जानते हैं कि English is a global language है, इसलिए इंग्लिश का बहुत ही इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में। तो उसमें मैंने बताया है कि हम अपने इंग्लिश का जो Writing skill है, इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड जो हमारा Writing skill है, उसको हम कैसे इंप्रूव करेंगे। दोस्तों हमारा ये जो Effective Writing Skill का जो सीरीज में जो videos हैं वो सात भागों में बांटा हुआ है, Part-1 से लेकर Part-7 तक। और हर part one, part two, part third, part seven में हम क्या explain करेंगे, मैंने आपको एक छोटा सा ग्लिम्स यानी कि जिस्ट बता दिया कि हाँ हम जैसे Part-2 है उसमें क्या बताएंगे, difference between writing and speech के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों हम मिलते हैं आपसे इस Writing skill के नेक्स्ट वीडियो में जिसका नाम है Part-1 और होगा What is Writing Skill से रिलेटेड। दोस्तों मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मैंने इस तरह से Soft Skills का जो टॉपिक है उसके सीरीज में काफ़ी videos बनाई है, चाहे हमारा राइटिंग Writing का है जो हमने explain करना है, जैसे सपोज रीडिंग का है, स्पीकिंग का है, लिसनिंग है, ये सारे जो स्किल्स हैं उसमें मैंने सीरीज में एक videos के माध्यम से सारे टॉपिक को कवर किया है। और मैं चाहता हूँ कि अगर आप अपने Soft Skills से related videos को नहीं देखें तो उनको देखिए और अपने Soft Skill को इम्प्रूव कर सकते हैं और अपने प्रैक्टिकल लाइफ में इसको यूज कर सकते हैं ताकि आप अपने लाइफ में ग्रो कर सकें, अपनी लाइफ में एक सक्सेसफुल पर्सन बन सकें। दोस्तों तो ठीक है, हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लक्ष्य प्रति अक्सर होकर काम कीजिए ताकि आपको अपने लक्ष्य का प्राप्ति हो। Thank you दोस्तों, और मैं आशा करता हूं कि आपका आने वाला जो समय आपके लिए बहुत ही लाभकारी हो।